नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel only JK government job student point में। दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे AlG Rajouri Army भर्ती के बारे में, यानी कि एडवांस लैंडिंग ग्राउंड जो है रजौरी में, उसमें जो भर्ती चलने वाली है आप लोगों की 11 दिसंबर से, उसके बारे में थोड़ा बहुत डिटेल्ड जानकारी आप लोगों से शेयर करने वाले हैं। अगर आप जम्मू कश्मीर से गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, करंट अपडेट, नोटिफिकेशन और Sarkari Nokriyon से जुड़ी जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड सर्कल में चैनल को शेयर कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल में सिर्फ जम्मू कश्मीर से जुड़ी और इंडियन आर्मी और टेरिटोरियल आर्मी और पैरामिलिट्री से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी प्रोवाइड करवाई जाती है। आपको बता दें कि आप लोगों का जो भर्ती है वो 11 दिसंबर से शुरू होने वाला है अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल नोटिफिकेशन। आपको क्लियर करवा दें कि इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, Best Book कौन सी है, रिटर्न में कितने क्वेश्चन आते हैं, नेगेटिव मार्किंग कितनी रहेगी, मेन जो है आपका 1600 मीटर रनिंग है। आपको सबसे पहले काफ़ी बच्चों के मन में ये भी क्वेश्चन चल रहा है कि क्या भर्ती पोस्टपोन होगी या नहीं होगी, 100% कन्फर्म है कि होगी या नहीं होगी, ग्राउंड कैसा होगा, ये सभी बच्चों के मन में क्वेश्चन चलते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि आपको अभी अपना फोकस करना है, सिंपली आप लोगों को थोड़ा बहुत पढ़ना है, बाकी आपका सुबह शाम रनिंग चलना चाहिए। आपके पास एक मंथ का टाइम बचा हुआ है, ओनली नवंबर का मंथ। आपको, आपको बता दें कि जो, अ, दिसंबर के एक शुरुआती दिन हैं वो चल जाएंगे आपके डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए। आपको बता दें कि डोमिसाइल आप लोगों का ऑनलाइन बनवाया है जहाँ तो ऑफलाइन दोनों तरीके से चलेगा। काफ़ी बच्चों के मन में डाउट्स है कि ऑनलाइन नहीं चलेगा, बट चलेगा, दोनों चलेगा आपका। और आपको बता दें कि उसके बाद काफ़ी बच्चों का कन्फ्यूज़न है स्टैचू को लेकर कि हमारा को स्टैचू लगा है। आपको बता दें कि स्टैचू वाले कैंडिडेट्स आपको क्लियर कर दें कि स्टैचू वाले कैंडिडेट्स को आउट किया जाता है इंडियन आर्मी में। टेंथ में जिसको स्टैचू लगा है उसे आउट कर दिया जाएगा। बट आप जिस किसी कैंडिडेट्स को स्टैचू लगा है वह डिमोटिवेट ना हो, ट्राई करें, क्या पता आपके डॉक्यूमेंट्स चेक ना करें तो आपको निकल जाएं। अगर एक बार आप डॉक्यूमेंटेशन से निकल गए तो बाद में कि कोई नहीं पूछेगा, इसलिए कभी भी डिमोटिवेट नहीं होना है, अपनी तैयारी जारी रखें। और क-, कई बार किस्मत होती है, आपको बता दें कि जे-, जिस कैंडिडेट्स का टाइमिंग अच्छा भी नहीं है वो भी पूरा फोकस रखे, उसको यहाँ पर डीले बढ़ने की आवश्यकता नहीं है। जो किस्मत का होता है, एक दिन का मसला होता है। और आपको बता दें कि जहाँ पर डीले डीले कैंडिडेट्स भी निकल जाते हैं। वैकेंसी आपकी ढाई हज़ार के आसपास है, काफ़ी वैकेंसी है। टेन डिस्ट्रिक्ट की भर्ती जो कि एलजी रजौरी में चलने वाली है। अभी तक पोस्टपोन को लेकर कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। हम आपको बता दें कि दिन में कम से चार, तीन से चार बार ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करते हैं। अगर इस तरह का कोई अपडेट्स आया आप लोगों को बता देंगे। सबसे बड़ा डाउट्स ग्राउंड को लेकर है। ग्राउंड की जानकारी किसी के पास नहीं है। आपको बता दें कि काफ़ी यूट्यूब पर वीडियोज़ आ रहा है कि रोड है, ऐसे है, इतने चक्कर है। आज तक इंडियन आर्मी की भर्ती AlG ग्राउंड में नहीं हुई है। जब आपको क्लियर करवा दें, इंडियन आर्मी के रूल एंड रेगुलेशन किसी भी कैंडिडेट्स को पहले पता नहीं होते। अगर उस ग्राउंड में पहले भर्ती हुई होती तो हम आपको ज़रूर बता दें कि इसके एक चक्कर है या डेढ़ चक्कर है। आपको अपने हिसाब से तैयारी करनी है, अपना सिर्फ टाइमिंग जो है पाँच चालीस से अंदर ही रखना है, तो आप इंडियन आर्मी की रनिंग आसानी से पास कर पाएंगे। इस वीडियो का मेन मोटिव है आपको Best Book, Best Book आपको जाना है मार्केट में, सीधे मार्केट में जाके बोलना है कि हमें एस के का प्रैक्टिस सेट दो जो कि हंड्रेड रुपीज़ का आता है। किसी कैंडिडेट्स के पास नहीं है वो ऑनलाइन भी मंगवा सकता है। हंड्रेड रुपये का एस के का प्रैक्टिस सेट, उसमें से आपके पचास सेट रहेंगे। अगर वो पचास सेट करके आप इंडियन आर्मी का पेपर देने चाहते हो, जान देने जाएंगे तो हंड्रेड परसेंट हम श्योरिटी के साथ बोलते हैं कि आपका एग्ज़ाम आसानी से पास हो जाएगा। एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें, जीडी वाले और क्लर्क वालों के लिए भी एसके का ही बेस्ट बुक है। अगर आप लोग इस बुक से पढ़ लोगे, अगर इंडियन आर्मी में सिलेक्शन नहीं हो पाया, इन फ्यूचर टीए आर्मी की भर्ती देखोगे तो उसमें भी सिलेबस सेम रहता है। जिस कैंडिडेट्स का रनिंग बिल्कुल नॉर्मल है, बिल्कुल बेकार है, it means कि सवा छः मिनट्स तक आता है, उसको भी डिमोटिवेट नहीं होना है, उसको भी इंडियन आर्मी की तैयारी करते रहना है, ट्राई करनी है। अगर रनिंग नहीं भी लगती तो आपको बता दें कि बीएसएफ, सीएसएफ और पैरामिलिट्री की भर्तियां भी जम्मू कश्मीर में इन फ्यूचर आने वाली है। उनकी दौड़ पाँच किलोमीटर होती है, वो आसानी से लग जाती है। कैंडिडेट्स कोचिंग में जा रहा है जहाँ तो कहीं पढ़ रहा है, क्योंकि कोचिंग सेंटर भी खुल गए हैं। कोई कैंडिडेट जा रहा है इंडियन आर्मी के लिए स्पेशल कोचिंग ले रहा है, उस कैंडिडेट्स को अगर वह जीडी का फॉर्म फिल किया है तो वो उसको इंग्लिश पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आपको बता दें कि जीडी में इंग्लिश नहीं आती है। अगर आप क्लर्क का पैटर्न चाहते हो तो आप लोग कमेंट जरूर करें, जहां पर आपको जीके के यानी कि जनरल नॉलेज के पंद्रह क्वेश्चन आएंगे जो कि तीस मार्क्स के रहेंगे, मैथ के दस क्वेश्चन बीस मार्क्स के, जनरल साइंस के बीस क्वेश्चन और चालीस मार्क्स के, लॉजिकल रीजनिंग के पाँच और दस मार्क्स के और पाँच आपके टोटल पचास क्वेश्चन आएंगे। दो मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा और आपको बता दें कि आपको थर्टी फाइव मार्क्स लेने होते हैं पास करने के लिए। आपका वन बाई टू यानी कि आपको बता दें कि आप लोगों की नेगेटिव मार्किंग रहती है जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव की, जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव की नेगेटिव मार्किंग रहती है। एक घंटे का टाइम होता है इंडियन आर्मी के एग्जाम में, नकल नुकल वहाँ पे नहीं चलती है, काफ़ी स्ट्रिक्टनेस होती है। और आपको बता दें कि आप लोग फिलहाल अपनी रनिंग की तैयारी करें, मेन इसमें रनिंग रहती है, उसके बाद ही एग्जाम देखा जाएगा। सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको प्रोवाइड करवाएंगे। ऑल the best students, आप लोग अपनी टाइमिंग, रनिंग की टाइमिंग कमेंट जरूर करें और नेक्स्ट वीडियो में जिस तरह की वीडियो चाहिए आप कमेंट करें, हम उसी लेवल पर वीडियो लेके आएंगे। हमारे पास काफ़ी एक्सपीरियंस है, लगभग इंडियन आर्मी की बारह से तेरह भर्तियाँ देख चुके हैं विद टेरिटोरियल आर्मी।